कई महीनों के इंतिजार के बाद आज सुप्रीम कोट ने मुफ्ती सल्मान अजरी को फौरी रिहा करने का आदेश दिया है मुफ्ती सल्मान अजरी साहब के चाहने वाले शिदध से इस खबर का इंतिजार कर रहे थे और आज उनके लिए ये बड़ी खुशी की बात है 6 फेबरवरी को सिर्फ एक शेर पढ़ने पर एहमदाबाद की ATS ने उन्हें कस्टेडी में लिया था और ये अब तक गुजरात के वरोड़ा जेल में खैत है मुल्क भर में लगातर मुक्तलिफ और्गनाइशन से हजारों लोग एतिजाज कर सल्मान अजरी को रहा करने की मांग करते आ रहे थे इन्हें अलड़ी तीन केसेस में बेल मिल चुकी थी पर प्रिवेंशन आफ एंटी सोशल अक्टिविटीस एक्ट के तहट ये फेबरवरी से लेकर अब तक जेल में खैत हैं लेकिन आज सुप्रीम कोट ने गुजरात हकोमत के जरिये मांगी गई के स्टेडी को रिजट कर सल्मान अजरी को वरुदरा जेल से रहा कर दिया है आज कल हर कोई देख रहा है किस तरहा कुछ फिरकापरस्त लोग लगातार मुसल्मानों को गाल्यां देने के अलावा नभी करीम सल्लेला अले सल्लेम की शान में गुस्ताखी कर मुसल्मानों के जजबात को ठेस पहुँचा रहे हैं और मुलक के मुक्तलिफ इलाखों में सो से ज़्यादा केसस करने के बावाज़ूद उने गुरफतार नहीं किया जा रहा पर अफसो सल्मान अजरी ने सिर्फ एक शेयर पढ़ाता जो किसी भी मज़भ के खिलाप नहीं था इसके बावाज़ूद उने सिर्फ मुसल्मान होने के आधार पर अब तक जेल में खैद किया गया था और आज कई दूआ और गुजारिशों के बाद सल्मान अजरी सहाब को राहत मिली है जो उनके चाहने वालों के लिए बेहत खुशी की बात है